तो गाइस मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं Wrestle India. स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। और थोड़ा आपको बैकग्राउंड अलग लग रहा है भाई, क्योंकि मैं कहीं और पे था, लेकिन वीडियो नहीं रुकेगी। और आज हम बात करने वाले हैं काफी एक इंटरेस्टिंग चीज की, because summer slam जबकि खत्म हो चुकी है, अगला पेपर व्यू ज्यादा दूर नहीं है, August thirty first Bash in Berlin Germany में अब WWE जाएगी और उसके मैच की हम प्रिडिक्शंस हम करने वाले हैं कि कौन से सारे मैचेस उस पीएलई के अंदर हमें देखने को मिलेंगे। मैं चाहता हूं कि आप लोग अपने कॉमेंट्स में फटाफट से मुझे प्रिडिक्शंस बताएं कि आपके हिसाब से कौन मैचेस होने चाहिए और साथ के साथ जो मेरे प्रिडिक्शंस हैं उससे आप एग्री करते हैं या फिर नहीं। डिस्क्लेमर सिर्फ यहाँ पे इतना ही रहेगा कि क्योंकि प्रिडिक्शंस हैं भाई तो मेरे मैचेस सही भी हो सकते हैं गलत भी, लेकिन जितना पॉसिबल लॉजिकल गेस मैं इस मैच कार्ड का कर सकता हूं वो मैं आज आपको देने वाला हूं। तो आप वीडियो को एंड तक देखते रहें, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लें because the content will just keep getting better on Wrestle India. और thank you भाई आप सभी लोगों को, because two lakh seventy three thousand subscribers Wrestle India अब कंप्लीट कर चुका है। नंबर वन मैच से स्टार्ट करते हैं जो कि ऑलरेडी ऑफिशियल हो चुका है, इसके बारे में बात कर लेते हैं थोड़ी सी। Gunther against Randy Orton for the world heavyweight championship. और I don't think so कि अगर WWE ये मैच अभी तक ऑफिशियल ना कर चुकी होती तो कोई भी इसको प्रिडिक्ट करता, कोई किसी ने सोचा नहीं था कभी कि ये मैच देखने को मिल सकता है। और ऑलरेडी इसके ऊपर जैसा कि मैंने आपको कल भी बताया था एक मेजर बड़ा पॉडकास्ट आ चुका है असली अखाड़ा ऑन Spotify. तो क्योंकि ये प्रिडिक्शंस का पार्ट नहीं है अभी हम इस पर ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन क्या Randy Orton World Champion बन सकते हैं और गुंथर को अपसेट कर सकते हैं, वो भी जर्मनी में एक बड़ी विक्ट्री लेके, वो आप सुनना चाहते हैं तो असली अखाड़ा पे आपको जरूर मिल जाएगी वो चीज। इसके बाद बात करते हैं इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप की, because Bron Breakker ने मंडे नाइट रॉ के प्रोमो में उन्होंने ऑलरेडी ये बात बोल दी थी कि कोई भी बंदा ऐसा नहीं है पूरे रोस्टर के ऊपर जो इस चैंपियनशिप से मेरा नाम हटा सके, लेकिन एक बंदा ऐसा जरूर है जो उनको एक फाइव स्टार क्लासिक अपॉर्चुनिटी भी और साथ के साथ मैच दे सकता है एट bash in Berlin, और वो है इलिया ड्रैगनॉव। जबकि सैमी ज़ेन को नेक्स्ट वीक मौका मिलने वाला है एक रीमैच के लिए for the IC championship. I don't think, और मुझे नहीं लगता कोई भी और सोच रहा है कि वो वापस उस टाइटल को जीतेंगे। तो अगर ब्रॉन ब्रेकर चैंपियन रहते हैं और जो रहेंगे वो bash in Berlin तक, ड्रैगनॉव वर्सेस ब्रॉन ब्रेकर एक ऐसा मैच होगा जो WWE के आने वाले बेस्ट सुपरस्टार्स को भी हाईलाइट करेगा, वो भी जर्मनी में जहां पे ड्रैगनॉव बहुत ओवर होंगे ऑब्वियसली, और ये मैच जो है वो चार चांद लगा देगा। और ड्रैगनॉव जबकि मोस्ट लाइकली वहां टाइटल भी नहीं जीतेंगे, लेकिन उनकी परफॉर्मेंस जो है उसके लिए उनको पूरे नंबर दिए जाएंगे। अगले मैच की तरफ बढ़ते हैं और ये होना कहीं ना कहीं ऑब्वियस है, लेकिन इसमें एक चीज जो मैंने ऐड करी है वो प्रिडिक्शन वाला पार्ट है, because उसका होना अभी तक कुछ कंफर्म नहीं है। एक तरफ होंगे डोमिनिक मिस्टीरियो और लिव मॉर्गन, और वो रिप्रेजेंट करेंगे इस नई जजमेंट डे को जो फिन बैलर ने अब बना ली है, और सामने ऑब्वियसली जाने वाली है रिया रिप्ली, because उनका रिवेंज अभी लिव के ऊपर कंप्लीट नहीं हुआ है। लेकिन रिया का साथ यहाँ पे आखिर देगा कौन, because Damien priest भी वो चीज़ कर सकते हैं, लेकिन उनके लिए मैंने एक अलग मैच रखा हुआ है bash in Berlin में। जो मेन बंदा यहाँ पे आ सकता है इसके अंदर, जिसको एंटर किया जा सकता है इस पॉइंट पे, वो है जे ऊसो। जी हाँ, काफी टाइम से हमने देखा है कि जे ऊसो रिया रिप्ली के पीछे पड़े हैं। भाई जे ऊसो को रिया रिप्ली का नंबर भी चाहिए था, I don't know वो मिला या फिर नहीं, लेकिन क्योंकि अब रिया रिप्ली को डोमिनिक धोखा दे चुके हैं तो वो नंबर की लाइनें वापस खुल चुकी हैं और कहीं ना कहीं रिया रिप्ली को कोई हेल्प चाहिए होगी तो जे ऊसो उसको देने में मना नहीं करेंगे। तो क्लियरली ये एक वन ऑफ हो सकता है जहां पे पार्टनर करेंगे रिया रिप्ली जे ऊसो के साथ, ताकि वो डोमिनिक और लिव मॉर्गन से लड़ सकें, और उसके बाद बैड ब्लड पे पर व्यू में रिया रिप्ली और लिव मॉर्गन का रीमैच हो सकता है for the actual women's championship, वो हमें देखने को मिल सकता है। तो इंटरेस्टिंग रहेगा, आप लोग अपने ओपिनियंस इसके बारे में बताएं। लेकिन डेमियन प्रीस्ट को मैंने अलग इसलिए रखा हुआ है बिकॉज उनका इंतजार कर रहे हैं Finn Balor. I don't think so कि ये फ्यूड एक मैच की होगी या फिर इतनी जल्दी खत्म हो जाएगी। डेमियन प्रीस्ट अभी वापस वर्ल्ड चैंपियनशिप की तरफ भी नहीं जाने वाले, तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी फिन बैलर और डेमियन प्रीस्ट को अच्छे से एक दूसरे से एक, दो या तीन मैच लड़ने चाहिए और उसके बाद हमें ये फ्यूड खत्म होती हुई देखने को मिले तो ही मजा आएगा। फिन बैलर इसमें अपना डीमन बैलर का गिमिक अगर वापस लेके आते हैं बैड ब्लड पे पर व्यू के लिए तो भाई और भी ज़्यादा मज़ेदार हो जाएंगी चीज़ें। लेकिन जर्मनी के अंदर ये पहला मैच जहां पे जजमेंट डे के दो बड़े नाम अब जो एनिमीज हो चुके हैं वो आमने सामने आएंगे, तो बिल्कुल मजा आएगा उसको देखने के अंदर और मुझे लगता है कि ये परफेक्ट स्टार्ट हो सकता है इन दोनों की इस राइवलरी। नेक्स्ट मैच की हम बात करते हैं और ऐसा लग रहा है कि WWE ने काफी हद तक ऑब्वियस कर दिया है कि ये अब हमें bash in berlin में देखने को मिलेगा, और जबकि मंडे नाइट रॉ पे इस मैच को इजीली करा जा सकता है, अब मौका आ गया इस बंदे को भी बड़ा मौका देने का, और ये है द बिग ब्रॉन्सन रीड। और जिस तरीके से उन्होंने सेथ रॉलिंस को मंडे नाइट रॉ में अटैक करा, उसके बाद वो डिजर्व करते हैं एक पीएलई का मैच, वो डिजर्व करते हैं एक मोमेंट, और वो डिजर्व करते हैं to go against Seth freaking Rollins. ना ही यहाँ पे सेथ रॉलिंस जो है उनको बुरे तरीके से अटैक करा गया है, बट मेरे हिसाब से मैं बार बार ये बात बोलूंगा कि धीरे धीरे सेथ रॉलिंस का हील टर्न स्टार्ट होगा। bash in berlin में भी वो पूरे तरीके से हील नहीं बनेंगे, बिकॉज वो टर्न तभी आएगा जब वो ड्रू मैकिंटायर या सीएम पंक में से किसी एक के सामने होंगे। लेकिन सेथ रॉलिंस का जो गुस्सा है, जो रिवेंज है, अब जो उनको ब्रॉन्सन रीड के अगेंस्ट चाहिए होगा, उसके लिए वो वापस आएंगे। और ब्रॉन्सन का जबकि अब ट्रिपल एच ऐसा लग रहा है कि पुश स्टार्ट कर रहे हैं, मे बी वो कुछ टाइम में आईसी टाइटल के लिए लड़ सकते हैं, गुंथर से भी लड़ सकते हैं एक मैच में कभी फॉर द वर्ल्ड टाइटल, लेकिन उनके पुश को स्टार्ट करने के लिए सेथ रॉलिंस बेस्ट बंदा है। और मैं सुन रहा हूं कि काफी लोग कह रहे हैं सेथ रॉलिंस को आज एक ऐसी फील्ड में क्यों डाल दिया दोबारा से, तो वही हमें भूलना नहीं चाहिए कि ये बंदा ऑलमोस्ट एक साल तक वर्ल्ड चैंपियन रह चुका था और अब टाइटल हारा है, और कहीं ना कहीं इसको ऐसी फील्ड्स में भी डाला जाएगा जो बाकी लोगों की भी हेल्प कर सके। कोई एक बंदा पूरे समय टॉप पे नहीं रहता और हम जानते हैं कि WWE ऐसे ही काम करती है। नेक्स्ट मैच की हम बात करते हैं जो कि मुझे लगता है होना ही चाहिए और होगा ही, और कब तक होता रहेगा वो भी मुझे नहीं पता, लेकिन bash in berlin में सीएम पंक और ड्रू मैकिंटायर का रीमैच हमें देखने को मिलना चाहिए। और यहां पे रेफरी कोई इस बार स्पेशल गेस्ट रेफरी नहीं, नॉर्मल रेफरी होगा, लेकिन एक स्टिपुलेशन इस मैच में किसी तरीके की ऐड करी जा सकती है। समर स्लैम में ड्रू मैकिंटायर जीते, लेकिन हम जानते हैं कि CM Punk screwed CM Punk. अब इसी तरीके से bash in berlin में अगर ये मैच करा जाता है तो मुझे लगता है कि वहां पे मे बी ड्रू मैकिंटायर Screws Drew McIntyre और एक बार फिर से ड्रू मैकिंटायर एक ऐसे इमोशन में बह जाएंगे जहां पे वो सीएम पंक को इतना ज़्यादा ऑब्सेशन उनके साथ कर लेंगे कि मैच जीतना वो भूल जाएंगे। और उस वजह से फाइनल मैच अगर अभी तक के लिए इनके बीच में करा जाएगा तो बैड ब्लड पेपर व्यू में स्टार्ट किया जा सकता है, वहां से बिल्ड जो कि hell in a cell match इन दोनों के बीच में देखने को मिलेगा। डेफिनेटली ये फ्यूड उससे भी आगे लेकर जाई जा सकती है और रेसलमेनिया तक एक दूसरे से लड़ सकते हैं, कोई कंप्लेंट नहीं करेगा। लेकिन bash in Berlin में रीमैच होना एक हद तक हम कंफर्म ही समझ सकते हैं। और जो मेन मैच इस शो पे होगा और ये सातवां मैच होगा इस शो के ऊपर, मुझे लगता है कि इसकी होने की पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन वेरिएशंस इसके अंदर हो सकती हैं। और जो मेरा डिस्क्लेमर था कि एट the end ये प्रिडिक्शंस हैं, तो भाई ऑब्वियसली देखते हैं कितने हद तक सही होंगी। काफ़ी मुझे ऐसा लग रहा है कि Roman Reigns जो है वो वापस आने के बाद अपना पहला मैच डायरेक्टली सोलो सिकोआ से नहीं लड़ेंगे सिंगल्स में। यहाँ पे उनको मदद चाहिए होगी किसी की, और अभी Roman Reigns के पास कोई है नहीं डायरेक्टली जो ब्लड लाइन का पार्ट हो। और Cody Rhodes वो हैंडशेक एक्सटेंड करेंगे Roman Reigns की तरफ कि हमारा इस समय पे एनिमी कॉमन है, भले एक दूसरे की हमारी हिस्ट्री कैसी भी रही हो, सोलो सिकोआ को नीचे गिराना ये बात हम दोनों इससे एग्री करते हैं। और सिर्फ for one night only Cody Rhodes team up करेंगे Roman Reigns के साथ, the new OTC, the original tribal chief Roman Reigns के साथ, और दूसरी तरफ सोलो सिकोआ के साथ होंगे जेकब फाटू। अब जो चेंजेस यहाँ पे करे जा सकते हैं वो ये हैं कि अगर जेकब फाटू इंजर्ड है तो टामा टोंगा को मैच में डाला जा सकता है, और अगर कोडी रोड्स वाला एंगल हमें देखने को ना मिले तो फिर वहां पे जिमी ऊसो का रिटर्न अगर होता है तो वो उस मैच के अंदर आते हैं। पर ब्लड लाइन जिस तरीके से लेयर्स खोलती है अपनी स्टोरी लाइन की, अभी मुझे लगता नहीं है कि इतना टाइम बचा है जिमी को वापस लाके इस मैच में डालने का। तो कोडी रोड्स क्या करेंगे अगर जिमी इस टैग टीम मैच में आएंगे? I don't see कि कौन कोडी रोड्स को bash in Berlin में टाइटल के लिए चैलेंज करेगा। वो फिर एक और ऐसा मैच बन जाएगा जहां पे कोडी रोड्स अपना टाइटल तो डिफेंड कर रहे हैं, पर लोग कहेंगे क्या बोरिंग है, हमें तो पता था कोडी नहीं जीतना है, क्यों ये मैच करा जा रहा है। तो उस चीज़ को रोकने के लिए, उसको बचाने के लिए और एक ऐसी मोमेंट क्रिएट करने के लिए जो कभी सोच नहीं रहते हम होगी, कोडी और रोमन एक ही साइड पे हो और सोलो और जेकब फाटू से लड़े, वो कितना मस्त मोमेंट होगी। और बेबी फेस है अब Roman Reigns, इस बात को भूलना नहीं चाहिए, ये उनके कैरेक्टर को बेबी फेस भी बनाएगा। और जैसा कि मैंने कल की वीडियो में बोला था, मैं रिपीट करूंगा उस चीज को कि ये कोडी रोड्स की टाइटल रेन को ब्लेस कर सकता है Roman Reigns के साथ टीम अप करना, because Cody Rhodes के तरफ जो हमारा एटीट्यूड है, फैंस जिस तरीके से उनको बोरिंग समझ रहे हैं, शायद उनके अंदर ज़्यादा वैल्यू लोगों को दिखनी स्टार्ट हो जाएगी जब उनको पता लगेगा कि भाई ये तो कमाल की टैग टीम लग रही है रोमन और कोडी की भी। तो आप लोग अपने ओपिनियंस बताएं। ये मेरे सबसे पॉसिबल लॉजिकल गैसेस हैं जो कि मुझे लगता है bash in Berlin में WWE कार्ड कर सकती है। और अगर इसके आसपास भी कार्ड होता है तो आप समझ जाओ भाई एक बार फिर से यूरोप का क्राउड, वो क्लासिक फुटबॉल वाला क्राउड जो रेसलिंग में आता है और इतना धमाका मचाएगा, और ऊपर से मैच कार्ड, तो भाई बहुत ही कमाल पेपर भी होने वाला है। तो अपने ओपिनियंस मुझे कमेंट्स में जरूर दें और असली अखाड़ा पे पॉडकास्ट चेकआउट करना बिल्कुल भी ना भूलें गाइस। तब तक के लिए thank you so much for watching. मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं Wrestle India.